इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Trezo easy sachet एक ऐसी दवा है जो आपके पेट में बनने वाले acid की मातरा को कम करती है इसका उप्योग पेट और आंग के acid से संबंधित रोगों जैसे acid reflux, peptic ulcer रोग और अत्यधिक acid उत्पादन से जुड़ी कुछ अन्य पेट की स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है Trezo easy sachet का उप्योग पेट के ulcer और acidity को रोखने के लिए भी किया जाता है जो लंबे समय तक दर्ड निवारक दवाओं के उप्योग के साथ देखा जा सकता है यह proton pump inhibitor यानि की PPI के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है यह दवा भोजन से एक घंटे पहले अधिमान तर सुभा में लेनी चाहिए खुराक आपकी अंतर नहित स्थिती पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रती कैसे प्रतिक्रिया करते हैं इसे नियमित रूप से प्रतिक दिन एक ही समय पर अपने चिकित सक द्वारा सलाह के अनुसार लेने का प्रयास करें आपको इसे निर्धारित अनुसार लेते रहना चाहिए भले ही आपके लक्षन जल्दी गायब हो जाएं आप अधिक बार छोटे भोजन खाने और चाए और कॉफी जैसे कैफी न्युक पे और मसालेदार या वसायुक भोजन से परहेच करके अपने लक्षनों को सुधारने में मदद कर सकते हैं इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, उल्टी, सिर्दद, चक्कर आना, पेट फूलना, दस्त और पेट दर्द शामिल हैं ये आमतोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परिशान करते हैं, या दूर नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें आप इस दवा को जितनी देर तक लेंगे, साइड इफेक्ट का खत्रा बढ़ सकता है लंबे समय तक उप्योग, यानि की एक वर्ष से अधिक हड़ी के फ्रेक्चर के लिए आपके जोखिम को बढ़ा सकता है, खास कर उच्छ खुराक के साथ घडियों के नुकसान, यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें, जैसे केल्शियम और विटमिन डी की खुराक लेना इस दवा को तीन महीने या उससे अधिक समय तक लेने वाले कुछ लोगों में निम्नरक्ट मेगनीशियम का स्तर, यानि की हाइपो मेगनीशियमया देखा गया है इससे थकान, भ्रम, चक्कर आना, मांस्पेशियों में मरोड और अनियमित दिल की धरकन हो सकती है इसे रोकने के लिए आपका डॉक्टर आपके मेगनीशियम के स्तर की निगरानी कर सकता है रेजो ईजएट सैशे कुछ लोगों के लिए उप्यूक्त नहीं है इस दवा को लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को यह बताना होगा कि क्या आपको लीव की गंभीर समस्या है HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं अतीत में इसी तरह की दवाओं से अलजी की प्रतिक्रिया हुई है या हड्यों के नुकसान, यानि की ओस्टियो परोसिस से पीडित है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपके पेट में अत्यधिक एसिड बनता है और आपके लक्षन बिगर सकते हैं यदि यह दवा आपको चक्कर या नींद का अनुभव कराती है तो वहन न चलाएं या मशीनरी या उपकरन का उप्योग न करें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद